नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, भले ही यूरोपियन देश कितने ही शक्तिशाली हो जाएँ, भले इनके पास अकूत संपत्ति आ जाए, लेकिन एक चीज इनकी सैकड़ों सालों से चली आ रही है, वो है चोरी करने की आदत। जब जब यूरोपियन देश फंसते हैं तो ये चोरी का ही रास्ता अपनाते हैं। इस बार भी कुछ ऐसा ही हो रहा है। दरअसल आप सभी लोग जानते हैं कि रूस ने सीधी धमकी दे दी है कि सर्दियों में तुम्हारी गैस हम बंद कर देंगे, और इसकी शुरुआत रूस ऑलरेडी कर चुका है। Europe को सप्लाई होने वाली गैस रूस ने ऑलरेडी हद से ज्यादा कम कर दी है। ऐसे में यूरोपियन देशों ने रास्ता चुना अरब देशों का, और सारे यूरोपियन देश इकट्ठा होकर पहुँचे एक खास अरब देश के पास जिसका नाम है कतर। इन्होंने कतर से कहा कि तुम्हारी जितनी भी एलएनजी गैस है वो सारी की सारी यूरोपियन देशों को सप्लाई होनी चाहिए। लेकिन आप कहेंगे कि यार पूरे अरब वर्ल्ड में बहुत सारे बड़े-बड़े देश हैं, सऊदी अरेबिया है, ईरान है, कुवैत है, इराक है, ये एक छोटे से देश कतर के पास ही क्यों पहुँचे? तो इसका कारण है, आप स्क्रीन पर देखिए, कतर इस पूरी धरती का दूसरा सबसे बड़ा एलएनजी गैस एक्सपोर्ट करने वाला देश है। कतर के पास तेल ज्यादा नहीं है, कच्चा तेल ये कम एक्सपोर्ट करते हैं, लेकिन इनके पास एलएनजी गैस के अकूत भंडार मौजूद हैं, बहुत बड़े-बड़े डिपॉजिट मौजूद हैं, और इसी वजह से कतर दुनिया में दूसरे नंबर पर आता है सबसे ज्यादा एलएनजी एक्सपोर्ट करने के मामले में। हालाँकि नंबर वन पर अमेरिका है, यूरोपियन देश अमेरिका के पास भी जा सकते थे, लेकिन मुसीबत यह है कि अमेरिका जितनी ज्यादा एलएनजी गैस निकालता है उसे ज्यादातर वो खुद ही इस्तेमाल करता है और बहुत छोटी मात्रा में उसे Europe भेजता है। तो खैर, जब यूरोपियन देश कतर के पास पहुँचे कि हमारी मदद करो, हमें गैस दो, तो कतर ने कहा कि जी देखिए, हम अभी आपको गैस सप्लाई नहीं कर सकते। इसका कारण ये है कि हमारे पास इस समय ऑर्डर हैं बहुत सारे अलग-अलग देशों के, जैसे कि भारत हो गया, बांग्लादेश हो गया, कुछ अफ्रीकी देश हो गए, कुछ साउथ ईस्ट एशियन कंट्री हो गए। हमें वहाँ पर ऑलरेडी गैस सप्लाई करने के ऑर्डर मिल रखे हैं, हमने एडवांस में पैसा भी ले रखा है, इसलिए आप लोग सर्दियों के बाद आना। अब यूरोपियन देशों ने कहा कि यार सर्दियों में तो हमें सबसे ज्यादा गैस की जरूरत पड़ती है, वरना हमारे लोग ठंड में मारे जाएँगे, हमारी इकोनॉमी पूरी तरीके से बैठ जाएगी। तो यूरोपियन देशों ने तरकीब निकाली चोरी करने की। इन्होंने कहा कि जो तुम्हारे गैस के शिपमेंट बांग्लादेश या अफ्रीकी देशों को जाने वाले हैं ना, वो शिपमेंट तुम हमारे देशों में भेज देना, हम तुम्हें दो चार पैसे एक्स्ट्रा दे देंगे। यानी कि एक तरीके से रिश्वत देकर ये बांग्लादेश और अफ्रीकी देशों की जो गैस है उसे छीनना चाहते थे, उसे चुरा कर अपने आप इस्तेमाल करना चाहते थे। भले इससे बांग्लादेश की या अफ्रीकी देशों की अर्थव्यवस्था तबाह हो जाए, भले ही वहाँ पर लोगों को खाना पकाने के लिए गैस मिले या ना मिले, यूरोपियन लोगों को दिक्कत नहीं आनी चाहिए। और इन्होंने खूब लालच दिया कतर को, और अच्छी बात यह रही कि कतर इस लालच में अब नहीं पड़ा है। दरअसल आज ही कतर ने साफ-साफ मना कर दिया है यूरोपियन देशों को कि हम किसी भी कीमत पर अपना वादा और अपने ऑर्डर कैंसिल नहीं करेंगे, हम गरीब देशों का पेट काटकर आपको नहीं देंगे। आप गैस का इंतज़ाम रूस से करो, अमेरिका से करो, कहीं और से करो, हमारी प्रॉब्लम नहीं है। और अगर आपको हमसे गैस चाहिए तो हमारी शर्त साफ़ है, आज ही हमें उसका ऑर्डर दो, सारी पेमेंट दो, उसके बाद उसकी डिलीवरी आपको मिलेगी अब से आठ दस महीनों के बाद, यानी कि 2023 के जून जुलाई के महीने के बाद। और कतर के इस मुँह तोड़ जवाब को सुनकर इस समय पूरे Europe का दिल बैठा जा रहा है, क्योंकि सबको ये लग रहा है कि सर्दियाँ उनके सर पर आ चुकी हैं, इन सर्दियों का गुजारा कैसे होगा। क्योंकि आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि अभी Europe में सर्दियाँ बस शुरू ही हुई हैं और Europe के जो छोटे देश हैं जिनके पास ज्यादा संसाधन मौजूद नहीं है, जैसे कि चेक रिपब्लिक, क्रोएशिया वगैरह, यहाँ पर सर्दियाँ इतनी ज्यादा हो गई हैं कि स्कूल के बच्चों को कंबल बांटे जा रहे हैं, कंबल ओढ़कर तब पढ़ाई की जा रही है। ऐसा क्यों? क्योंकि गैस बचाने की कोशिश है पूरे Europe में, क्योंकि Europe के लोगों को पता है कि उनके पास इतनी गैस मौजूद है कि या तो उससे खाना पकेगा सर्दियों में या फिर उनके घर गर्म रह सकेंगे। इसीलिए Europe बुरी तरीके से फंस चुका है और इसीलिए खबर आई है कि बहुत सारे छोटे यूरोपियन देश जिनके पास ज्यादा संसाधन मौजूद नहीं है वो रूस की शरण में वापस जा सकते हैं। और इसको लेकर पूरे Europe में माहौल भी तैयार हो गया है। Europe के लगभग हर एक देश में प्रदर्शन हो रहे हैं नाटो के खिलाफ और यूरोपियन यूनियन के खिलाफ। हालांकि मैं इस मामले पर आपको अपडेट लगातार देता रहूंगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लीजिएगा।